हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? I hope बहुत अच्छे होंगे। तो आज के स्टूडियो में हम क्लास नाइन्थ का जो आपका संस्कृत का Term 2 का प्रैक्टिस पेपर है, या फिर आप इसे सैम्पल पेपर भी कह सकते हैं, तो आज के स्टूडियो में हम इस सैम्पल पेपर का Solution करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस स्टूडियो को। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैक्सिमम मार्क्स आपका 40 है, यानी कि 40 नंबर का आपका एग्जाम होगा Term 2 का संस्कृत का, और टाइम ड्यूरेशन आप देख सकते हैं 2 घंटे का आपका एग्जाम होगा। अब क्वेश्चंस की ओर बढ़ने से पहले यहाँ पर हमें कुछ सामान्य निर्देश यानी कि जनरल इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं, तो इन्हें आप सबसे पहले पढ़ सकते हैं। वैसे जब मैं इस सैम्पल पेपर का यानी कि संस्कृत का सैम्पल पेपर का जब रिव्यू वाली वीडियो बनाया था तो उसमें मैंने ये पूरा सामान्य निर्देश समझा दिया था, ठीक है। अब हम क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सबसे पहले हमारा ये फर्स्ट क्वेश्चन है, तो ये हमारा अपठितावबोधनम पे है, यानी कि जैसे आपका हिंदी और इंग्लिश में अनसीन पैसेज आता है ना, ऐसी हमारा संस्कृत में भी यहाँ पर ये यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा ये एक गद्यांश दिया गया है। तो इसे सबसे पहले आपको बहुत ही केयरफुली पढ़ना पड़ेगा और फिर इस गद्यांश के बेस पे यहाँ पर आप देख सकते हैं हमसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। सबसे पहले ये जो अ है इसमें 3 क्वेश्चन यहाँ पर पूछे गए हैं, ठीक है, लेकिन इन तीनों में से सिर्फ 2 क्वेश्चन के आंसर ही आपको करने हैं, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं हमसे कहा गया है केवलम प्रश्न द्वयम, तो इन तीनों में से सिर्फ आपको 2 को ही करना है, ठीक है। और वो भी हमें कहा गया कि एक पदेन लिखत, यानी कि जो आंसर आप लिखेंगे वो सिर्फ एक पद में ही लिखना है, ठीक है, क्योंकि देख सकते हैं यहाँ पर हर एक क्वेश्चन 1 नंबर का है और आपको 2 क्वेश्चन का आंसर करना है, इसीलिए 2 नंबर का आपका ये अ है,
ठीक है। अब ये जो तीन क्वेश्चन हैं इनका एक बार हम आंसर देख लेते हैं।
तो डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है उसमें अ जो है उसमें फर्स्ट का आंसर ये रहा पराधीनताया, सेकंड का आंसर ये रहा वीरः, और जो थर्ड है उसका आंसर ये रहा अनेका नाम, ठीक है। तो इसमें आपको तीनों के ही आंसर दिए गए हैं, लेकिन आपको किन्हीं दो के ही आंसर करने हैं, ठीक है। तो ये हमारा हो गया फर्स्ट क्वेश्चन में अ जो है उन सभी के आंसर। अब हम सेकंड को देखते हैं। तो देखिए सेकंड हमारा ये रहा आ, ठीक है। हमने फर्स्ट क्वेश्चन जो है ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है गद्यांश वाला, इसमें जो अ है इसके तीनों क्वेश्चन के आंसर देख लिए। अब इसी में ही हमारा आ है, तो आ में भी आप देख सकते हैं 3 क्वेश्चन ही हमें दिए गए हैं और इनमें हमसे कहा गया है कि पूर्ण वाक्य लिखत, यानी कि जो ये तीनों क्वेश्चन है इसमें से सिर्फ आपको 2 क्वेश्चन के आंसर करने हैं और उनके आंसर आपको पूर्ण वाक्य में लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हर एक क्वेश्चन जो है वो 2 नंबर का होगा, तो टोटल आपके 4 नंबर हो गए क्योंकि आपको 2 के ही आंसर करने हैं इन तीनों में से। तो ये हमारे 3 क्वेश्चन है। अब हम एक बार इन सभी का आंसर देखते हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारा आ है, इसमें हमसे कहा गया था कि पूर्ण वाक्य में क्वेश्चन के आंसर लिखने को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर ये पूरा है हमारा पूर्ण वाक्य में, सेकंड का आंसर ये रहा, ठीक है। इसी तरह से जो थर्ड है इसका आंसर आप देख सकते हैं ये रहा, ठीक है। तो इस तरह से हमारा यहाँ पर देखिए सेकंड लिखा हुआ है मिसप्रिंट होकर, लेकिन ये थर्ड है। तो इस तरह से ये हमारा जो आ है उसमें तीनों क्वेश्चन के आंसर ये रहे सारे, लेकिन आपको सिर्फ दो के ही आंसर करने हैं। वैसे यहाँ पर तीनों के ही आंसर दिए गए हैं, इनमें से कोई दो के आंसर आपको करने हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा आ का। अब देखते हैं आगे। तो डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर आप देख सकते हैं अगला हमारा ई है। इसमें हमसे कहा गया है कि एक उचित शीर्षक लिखने के लिए, यानी कि जो आपने ये गद्यांश पढ़ा होगा यहाँ से यहाँ तक, तो इसका एक आपको उचित शीर्षक लिखना है, यानी कि एक टाइटल लिखना है इस गद्यांश का, ठीक है, जो कि आपका एक नंबर का है। तो आप इस ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप कुछ भी उचित शीर्षक लिख सकते हैं, बस गद्यांश पे बेस्ड होना चाहिए, ठीक है, यानी कि गद्यांश से मिलता जुलता होना चाहिए, वैसा कुछ आपको एक शीर्षक लिखना होता है। तो हम इसका भी एक बार आंसर देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आंसर में हमें ये एक शीर्षक लिख के दिया हुआ है, ठीक है। और आगे ये भी कहा गया है कि इसके अलावा कोई और भी अनुच्छेद पे बेस्ड उचित शीर्षक हो सकता है, इस जो यहाँ पर कहा गया है इसका मतलब यही है, ठीक है। तो इस तरह से हमारा ये आंसर हो गया ई का। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। तो देख सकते हैं हमारा अगला है ई, बड़ी ई यानी कि। तो देखिए इसमें हमारा जो फर्स्ट है इसमें हमसे कहा गया है कि जो ये विध है इसका समानार्थक पद लिखना है हमें गद्यांश में से, ठीक है। और जो ये सेकंड है इसमें ये हुतवंतः जो है इसका हमें एक कर्ती पद लिखना है गद्यांश में से। और जो ये थर्ड है इसमें निष्क्रिया का विलोम लिखना है हमें, यानी कि विलोम शब्द, ठीक है। और जो ये फोर्थ है इसमें ये जो समेशाम वीरानाम है इसका विशेष पदम यानी कि विशेषण जो पद है वो हमें बताना है, ठीक है। तो इन सभी का एक बार हम इन चारों का आंसर देख लेते हैं। तो ये आप देख सकते हैं हमारा जो बड़ी ई है इसमें जो फर्स्ट का आंसर है ये रहा जानिमह, और जो सेकंड है उसका आंसर ये रहा वीरह, और जो ये थर्ड है इसका आंसर ये रहा सक्रियः, और फोर का समेशाम, ठीक है। तो ये चारों के आंसर मैंने आपको दिखा दिए। वैसे इसमें से सिर्फ आपको तीन के ही आंसर करने हैं, ठीक है। तो ये हमारा होगा फर्स्ट क्वेश्चन और उसके सारे जो आंसर है सभी पार्ट्स के वो मैंने आपको बता दिया। अब सेकंड क्वेश्चन को हम देखते हैं। तो सेकंड क्वेश्चन आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका रचनात्मक कार्य का है। यहाँ पर सबसे पहले ये हमें कहा गया है सेकंड क्वेश्चन में कि यहाँ पर एक हमें पत्र दिया गया है। देखिए ये रहा पूरा पत्र। अब इस पत्र को जो यहाँ पर आप खाली स्थान देख रहे हैं, एक ये रहा, एक ये, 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 इन सभी खाली स्थान को आपको भरना है। और इसके लिए यहाँ पर आपको ऑप्शंस भी दिए गए हैं, ये आप देख सकते हैं मजूशा, ठीक है, इन्हीं में से कौन सा, जैसे यहाँ पर देखिए जो ये फर्स्ट है हमारा खाली स्थान, यहाँ पर इनमें से कौन सा आएगा वो आपको भरना है। ठीक है, इसी तरह से पूरे जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं second, third, fourth, fifth, sixth, इन सभी में आपको इसी मजूसा में से शब्दों को छांट के और लिखना है। ठीक है, तो ये हमारा था क्वेश्चन नंबर टू। अब एक बार हम इन सभी का आंसर देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारा सेकंड क्वेश्चन है उसमें फर्स्ट खाली स्थान में हमारा ये आएगा, सेकंड में ये रहा, थर्ड का ये रहा, ऐसे फोर फाइव सिक्स सेवन ये सारे हमें यहाँ पर दिए गए हैं, आप देख सकते हैं सभी को। ठीक है, और जो आपका सेकंड क्वेश्चन है वो आपका टोटल पाँच नंबर का है, क्योंकि हर एक खाली स्थान आपका आधा नंबर का है और टोटल दस खाली स्थान है, इसीलिए आपका पाँच नंबर का है सेकंड क्वेश्चन। ठीक है, अब आगे नेक्स्ट हम थर्ड क्वेश्चन को देखते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर आप थर्ड क्वेश्चन को देख सकते हैं। इसमें हमें क्या कहा गया है कि हमें इसमें ना ये एक यहाँ पर चित्र दिया गया है, ये आप देख सकते हैं पूरा चित्र। ठीक है, तो इसको देखते हुए आपको क्या करना है, देखिए हमसे क्या कहा गया है कि इस चित्र को देखते हुए आपको पांच वाक्य लिखने हैं संस्कृत में। ठीक है, और इसके लिए यहाँ पर हमें शब्द भी दिए गए हैं, ये आप देख सकते हैं पूरे, इन्हीं का यूज़ करके आपको पांच वाक्य लिखने हैं इस चित्र का। ठीक है, यानी कि इस चित्र से मिलते जुलते। तो इसके अलावा यहाँ पर आगे हमें अथवा में भी क्वेश्चन दिया गया है, यानी कि अगर आपको ये चित्र वाला क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो इसको छोड़ करके आप ये वाला कर सकते हैं। ठीक है, इसमें आपको क्या करना है कि यहाँ पर आपको कहा गया है काका, काका यानी कि कौवा, तो आपको कौवे के विषय पर एक अनुच्छेद लिखना है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके लिए आपको ये कुछ शब्द दिए गए हैं, इन्हीं का यूज करके आपको इस विषय पर यानी कि काका विषय पर अनुच्छेद लिखना है। ठीक है, तो ये हमारा है। आप देख सकते हैं थर्ड क्वेश्चन में हमें ऑप्शन दिया गया है, या तो आप ये चित्र वाला क्वेश्चन करिए, इसके ऊपर पांच वाक्य लिखिए संस्कृत में, या फिर जो ये काका है वाला है, काका विषय पर आपको एक अनुच्छेद लिखना है इन सभी शब्दों का यूज करके। ठीक है, तो एक बार हम इन सभी का आंसर देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारा थर्ड क्वेश्चन है उसमें थर्ड क्वेश्चन के जो चित्र वाला क्वेश्चन है यानी कि पिक्चर वाला, उसका आंसर ये रहा पूरा, यानी कि हमसे कहा गया था कि वाक्य लिखने के लिए संस्कृत में, तो ये पूरे लिखे गए हैं। ठीक है, और अथवा वाला क्वेश्चन ये रहा, अथवा में हमें अनुच्छेद लिखने के लिए कहा गया था, तो ये आप देख सकते हैं ये रहा पूरा अनुच्छेद जो कि काका विषय पर था यानी कि कौवे के विषय पर, तो ये पूरा अनुच्छेद आप इस तरह से लिख सकते हैं। ठीक है, तो ये हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर थर्ड। और क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है ये भी आपका पाँच नंबर का ही है, क्योंकि इसमें आपको पांच वाक्य लिखने के लिए कहा गया था, तो हर एक वाक्य आपका एक नंबर का होगा, इसीलिए पाँच नंबर का आपका थर्ड क्वेश्चन है। अब हम फोर्थ क्वेश्चन को देखते हैं।
तो डियर स्टूडेंट्स फोर्थ क्वेश्चन यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसमें हमें यहाँ पर कुछ वाक्य दिए गए हैं हिंदी और इंग्लिश में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल आपको इसमें छः वाक्य दिए गए हैं, ठीक है। लेकिन छः में से सिर्फ आपको कोई पांच वाक्य को ही करना है। और करना क्या है आपको कि जो आपको ये हिंदी में दिए गए हैं इनको आपको संस्कृत में लिखना है, यानी कि संस्कृत भाषा में लिखना है। जैसे कि वह मेरा घर है तो इसे आपको संस्कृत में बनाना है। और छः क्वेश्चन आपको दिए गए हैं, यानी कि छः वाक्य दिए गए हैं, इनमें से कोई पांच को करना है। और ये क्वेश्चन आपका पाँच नंबर का है, क्योंकि हर एक जो आपका वाक्य है वो एक नंबर का होगा, इसीलिए पाँच नंबर का आपका क्वेश्चन नंबर चार है। तो एक बार हम इसका आंसर देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारा क्वेश्चन नंबर चार है उसमें पहला जो वाक्य है उसका ये रहा आंसर, यानी कि संस्कृत में हम इस तरह से लिखेंगे। जो दूसरा है उसको इस तरह से लिखेंगे, ऐसे ही तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा। छः के आंसर हमें दिए गए हैं, लेकिन इनमें से कोई पांच को ही करना है, ठीक है। तो ये हमारा था क्वेश्चन नंबर चार और उसका आंसर। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पाँच को देखते हैं हम। तो डियर स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर पाँच यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये हमें है दिया गया पठिताव बोधनम, यानी कि यहाँ से आपके बुक के क्वेश्चन स्टार्ट हो जाते हैं। जो आपके पास बुक है उसमें से क्वेश्चन आपका यहाँ से आ रहा है। सबसे पहले यहाँ पर क्वेश्चन नंबर पाँच है, तो इसमें देखिए हमें एक यहाँ पर गद्यांश दिया गया है यहाँ से लेकर के यहाँ तक। तो सबसे पहले आपको ये पूरा गद्यांश जो है इसे आपको पढ़ना है, और फिर इसके बाद यहाँ पर अ जो है इसमें तीन क्वेश्चन दिए गए हैं, तो इसमें से आपको सिर्फ दो क्वेश्चन के आंसर करने हैं, और इसमें भी आपको एक पदेन उत्तरत, यानी कि एक पद में ही आंसर लिखना है इन तीनों में से किसी दो के, ठीक है। और हर एक क्वेश्चन आपके आधे नंबर का है, इसीलिए ये जो अ है ये एक नंबर का आपका होगा, ठीक है। तो एक बार हम इसका जो आंसर है वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारा फाइव क्वेश्चन है उसमें अ जो है उसके आंसर ये रहे तीनों के, ठीक है। तो ये हमारा हो गया। अब इसके बाद इसमें से आपको सिर्फ दो के ही आंसर करने हैं, लेकिन आपको तीनों के आंसर दिए गए हैं। तो ये हमारा हो गया अ का। अब देखिए आ को करते हैं हम, तो देखिए ये हमारा आ है, इसमें भी हमें तीन क्वेश्चन दिए गए हैं, तो इसमें से भी आपको सिर्फ दो के ही आंसर करने हैं। और ये हमारा पूर्ण वाक्य उत्तरत वाला है, यानी कि जो इस तीनों में से किन्हीं दो के आंसर आप करेंगे तो उनके आंसर आपको पूर्ण वाक्य में लिखने हैं। और ये आपका हर एक क्वेश्चन एक नंबर का है, इसीलिए दो नंबर हो गया आपका आ का, ठीक है। अब देखिए इसका आंसर देख लेते हैं हम। तो ये आप देख सकते हैं जो हमारा आ है उसमें फर्स्ट का आंसर ये रहा पूरा पूर्ण वाक्य में, फिर इसके बाद जो सेकंड है उसका आंसर ये रहा, यहाँ पर आप देख सकते हैं, और जो थर्ड है उसका आंसर ये रहा। इसमें भी आपको तीनों क्वेश्चन के ही आंसर दिए गए हैं, ठीक है, लेकिन इन तीनों में से किसी दो के ही आपको आंसर करने हैं। तो ये हमारा हो गया जो आ है क्वेश्चन नंबर फाइव का उसका आंसर तीनों का। अब क्वेश्चन नंबर छः को देखते हैं हम।
तो डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारा क्वेश्चन नंबर छः है ये पद पे बेस्ड है, यानी कि जैसे क्वेश्चन नंबर पाँच आपका गद्यांश था गद्य पे, अब ये जो क्वेश्चन नंबर छः है ये आपका पद्य पे बेस्ड है। ठीक है, तो ये आपको एक पद्य दिया गया है, इसे आपको सबसे पहले पढ़ना है और इसमें सबसे पहले जो ये अ है इसमें तीन क्वेश्चन दिए गए हैं। तो यहाँ पर इसमें आपको कोई दो के आंसर करने हैं और ये आपका आंसर जो है वो एक पदेन होगा, यानी कि एक पद में आपको आंसर लिखना है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हर एक क्वेश्चन आपका आधे नंबर का होगा और आपको दो क्वेश्चन करना है, इसीलिए एक नंबर का आपका ये अ है। तो एक बार हम इन तीनों का आंसर देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर छः जो है उसमें अ का ये तीनों क्वेश्चन के आंसर ये रहे। ठीक है, तो ये हमारा हो गया अ के आंसर। अब देखते हैं हम आ को। तो ये रहा हमारा आ। इसमें आपसे क्या कहा गया है कि पूर्ण वाक्यन उत्तरत, यानी कि जो ये तीन क्वेश्चन है इसमें से आपको दो क्वेश्चन के आंसर करने हैं और हर एक क्वेश्चन का आंसर आपको पूर्ण वाक्य में लिखना है। और ये आपका हर एक क्वेश्चन एक नंबर का है, इसीलिए दो नंबर का आपका ये आ है। ठीक है, तो एक बार हम इन तीनों का आंसर देख लेते हैं। तो ये आप देख सकते हैं हमारा आ में तीनों क्वेश्चन के आंसर ये हमें दिए गए हैं। ठीक है, ये पूर्ण वाक्य में है, ये फर्स्ट सेकंड थर्ड। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर छः। अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं हम। तो डियर स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर सात यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसमें हमें ये जो पूरा आप देख रहे हैं ये हमें एक नाट्यांश दिया गया है, यानी कि एक नाटक कह सकते हैं। तो हमें एक ये नाटक दिया गया है क्वेश्चन नंबर सात में। तो इसे आपको सबसे पहले पूरा पढ़ना पड़ेगा और फिर इसके बाद इस पे बेस्ड यहाँ पर क्वेश्चन हमसे पूछे गए हैं। सबसे पहले ये जो अ है इसमें तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं। इसमें आपको एक पदेन उत्तरत, यानी कि इन तीनों क्वेश्चन में से आपको सिर्फ दो क्वेश्चन को करना है और हर एक क्वेश्चन का आंसर एक पद में देना है। ठीक है, और हर एक क्वेश्चन आपका आधे नंबर का होगा, इसीलिए एक नंबर का आपका ये अ है। अब एक बार हम इन तीनों का आंसर देख लेते हैं। तो देखिए ये हमारा जो सातवें क्वेश्चन है उसमें अ जो है उसके तीनों क्वेश्चन के आंसर ये रहे। ठीक है, इन तीनों में से किन्हीं दो के आंसर ही आपको करने हैं। तो ये हमारा हो गया अ। अब देखते हैं आ को। तो देखिए आ में भी हमें तीन क्वेश्चन ही दिए गए हैं और इसमें भी हमें केवल दो क्वेश्चन के आंसर करने हैं और आंसर हमें पूर्ण वाक्य में करना है। ठीक है, तो ये हमारा आ में जो दो क्वेश्चन के आंसर आप करेंगे तो हर एक क्वेश्चन आपका एक नंबर का होगा, इसीलिए दो नंबर आपके आ के हैं। ठीक है, तो एक बार हम इनका आंसर देख लेते हैं। तो ये आप देख सकते हैं जो हमारा आ है उसमें तीनों क्वेश्चन के आंसर हमें ये दिए गए हैं। ठीक है, इनमें से कोई दो के आंसर ही आपको करने हैं, लेकिन आपको तीनों के आंसर दिए गए हैं।
तो ये हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर सात। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आठ को देखते हैं। तो डी एस यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर आठ हमारा ये रहा। इसमें हमें ये एक यहाँ पर आप देख सकते हैं श्लोक दिया गया है, ठीक है। तो इस श्लोक को आपको पहले पूरा पढ़ना है और फिर इसके बेस पे यहाँ पर आप देख सकते हैं हमसे खाली स्थान पूछा गया है। ये चार इसमें खाली स्थान है, तो इन चारों में आपको आंसर भरना है और हर एक खाली स्थान आपका आधे नंबर का होगा, इसीलिए दो नंबर का आपका जो ये क्वेश्चन नंबर आठ है, ठीक है, ये है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें इसके लिए ये मजूसा भी दिया गया है, यानी कि जो ये आपका खाली स्थान है ना, इसके लिए आपको यहाँ पर मजूसा में शब्द भी दिए गए हैं, तो इन्हीं में से छांट के आपको इस खाली स्थान में भरना है, ठीक है। और अगर आपको ये नहीं आ रहा है तो आप इसके बदले में यहाँ पर आप देख सकते हैं अथवा में दिया गया है, तो ये वाला भी कर सकते हैं, ठीक है। इसमें आपको ये पढ़ना है और इसके बेस पे ये जो खाली स्थान है इसे भरना है। इसमें भी आपको ये पूरा जो देख सकते हैं ये मजूसा दिया गया है, तो इसी मजूसा में से आपको शब्दों को इन खाली स्थान में भरना है, ठीक है। तो एक बार हम इनका आंसर देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आठ का। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर आठ में जो हमारा फर्स्ट था उसका आंसर ये रहा पूरा, ठीक है, और जो अथवा में था उसका आंसर आप देख सकते हैं ये रहा। तो इस तरह से हमारा ये क्वेश्चन नंबर आठ और उसके आंसर मैंने आपको बता दिए। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर आप देख सकते हैं ये क्वेश्चन नंबर नौ है हमारा, ये जो है ये लास्ट क्वेश्चन है और इसमें आप देख सकते हैं ये क्वेश्चन आपका चार नंबर का है और हर एक क्वेश्चन आपका आधे नंबर का है, ठीक है। तो इसमें देखिए हमसे कहा क्या गया है कि जो इसमें आप ये सारे वाक्य देख रहे हैं इन्हें आपको क्रम में लिखना है, ठीक है। आप समझ गए होंगे कि इसमें करना क्या है कि जो आपके पास बुक है ना उसमें कोई एक चैप्टर का ये सारा हमें वाक्य दिया गया है, ठीक है। तो इसमें जो ये फर्स्ट नंबर पे दिया है ज़रूर नहीं है कि ये सबसे पहले यही आएगा, ठीक है, क्योंकि आपने बुक का जो चैप्टर है वो पढ़ा होगा तो उसमें आपने पहचान लिया होगा कि ये कौन से चैप्टर के हैं, ठीक है। तो इनको आपको क्रम में लिखना है, यानी कि हो सकता है कि सबसे पहले ये ना हो, हो सकता है कि ये वाला हो, ठीक है। तो ये आपको पहले नंबर पे लिखना है अगर ये वाला सबसे पहले है तो। अगर ये मान लीजिए छठा है सबसे पहले तो इसे आपको पहले नंबर पे लिखना है, ठीक है, यानी कि आपको क्रम में लिखना है बिल्कुल क्रम अनुसार। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर नौ है। जैसे मैं आपको एक बार इसका आंसर दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फर्स्ट नंबर पर हमारा ये है, ठीक है, इसी तरह से सेकंड नंबर पर ये वाला वाक्य है, ऐसे ही थर्ड नंबर पर ये वाक्य है, ऐसे ही फोर्थ नंबर पर ये है। तो इसी तरह से आपको क्रम में सभी जो वाक्य दिए गए हैं आपको आठों उनको क्रम में लिखना है। यानी कि पहले नंबर पर कौन सा जो वाक्य है आठों में से वो पहले नंबर पर कौन सा आएगा, दूसरे नंबर पर कौन सा आएगा आठों में से, इसी तरह से आपको करना है। ठीक है, तो I hope अब आप समझ गए होंगे। तो ये हमारा पूरा सैंपल पेपर था संस्कृत का और उसका Solution था। टोटल 9 क्वेश्चन यहाँ पर हमने किया। इससे आपको क्या पता चलता है कि जो आपका Term 2 का एग्जाम होगा संस्कृत का, तो उसके संस्कृत के क्वेश्चन पेपर में टोटल आपके 9 क्वेश्चन ही आएंगे। ठीक है, तो और इसके अलावा एक बात और बता दूं कि जो आपका ये सारा सैंपल पेपर में हमने क्वेश्चन देखा और आंसर देखा, तो ज़रूरी नहीं है कि यही क्वेश्चन ही आपके Term 2 के एग्जाम में आएगा। ये बस मैं आपको आइडिया देने के लिए ये सैंपल पेपर दिखाया ताकि आपको ये आइडिया मिल जाए कि जो आपका Term 2 एग्जाम होने वाला है संस्कृत का, तो क्वेश्चन पेपर का पैटर्न क्या होगा, कितने क्वेश्चंस आएंगे, कितने नंबर के कितने क्वेश्चन होंगे, ये सारी चीज़ें आपको पता चल गई होंगी अब इस सैंपल पेपर को देख के। ठीक है, तो ये ज़रूरी नहीं है कि इन्हीं क्वेश्चन को ही Term 2 के एग्जाम में दिया जाएगा। हो सकता है एक दो क्वेश्चन आ जाए इस सैंपल पेपर में से, लेकिन ये बिल्कुल श्योर के साथ हम नहीं कह सकते हैं कि इसी में से ही आपके क्वेश्चन आएंगे। ठीक है, तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा है। और अगर आपको ये सैंपल पेपर का पीडीएफ और ये Solution का पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram Group से ले सकते हैं। और अगर आपने Telegram Group ज्वाइन नहीं किया है तो उसको ज्वाइन कर लेना, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है, वहाँ पर क्लिक करके Telegram Group ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ से आप ये सैंपल पेपर की पीडीएफ और Solution की पीडीएफ ले सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना। और अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो बेल आइकन आता है उस पर ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर लेना, ताकि नेक्स्ट वीडियो जैसी अपलोड की जाए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट video में, धन्यवाद।